हेलो अब्रीबन स्वागत है आप सब कर एक पर फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर मैं आप हुई मानशनु जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि अभी पूरी कंट्री में लोगडाउन लगा हुए और इस लोगडाउन के लगने का कारण किया है इस पूरी की पूरी जो पू जितने भी बड़े बड़े सेंटिसन वैसेंटमिक ओरनाजिशन है वी इस क्रण वडनावाई जूर्य दूनियूता कहीं आप सारी संटिस्ते वैड़ी में लोगी है और कुछ हटब बीन यह बद उतना सक्सेस्फुल नहीं पया उनों फो उपीद की इस वीजह दिसे जए क जो हमारी कंट्री है हमारी कंट्री की जो एक बहुत बड़ी आईवीद कंपनी पतंजली कंपनी उन्होंने कल मंगलवार को बारा बजे उत्राखंड के योगपीड में कुरोना वाइस की वैक्सिन को लॉंच किया है जिसके को फांडर है बाबा राम दे और अचार्या बाल कि जो कोरॉना वाइस की वैक्सिन मंगलवार को बारा बजे उत्राखंड में हिसको लॉंच किया तो मैं अज़ आपके साथस्कूस करह हैं कि इस यो पतंज बाबा राम दे जी ने कोन वाइस की वैक्सिन लॉंच किये अंदर कौन में से इंग्रेंट्स कौन कौन करूंगा तो अब दें काई जाज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले कई अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है या अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन जबा देजिए और साथ में आरे बैल आइकन को ज़रूर दबा दिये ताकि सब्सक्राइब और अचारिया बालकृस के लिए जो वैक्सिन है वह उत्राकंड के हाइदवार के योगपीट में कल दोपहर 12 बजे उन्हों इसके लिए वैक्सिन लॉंच कर दिये कल इन्होंने वैक्सिन लॉंच किये गई इस बड़ इसके बारे में जो इन्फुमीशन है अचारिया बालकृस ने अपने ट्वीट के जरिए सोंवार को ही देती थी कि दो मंगलवार को 12 बजे कोरोना वाइरस की वैक्सिन जो है लॉंच करने जा रहे हैं और जो वैक्सिन है दुन्या की पहली फुली आरुवेदिक वैक्सिन होगी कोरोना वाइरस के लिए इसमें ह इस बात को बताने हैं बहुत प्राउट फिल कर रहे हैं कि उन्होंने उन्होंने दुनिया का सबसे पहले आरुवेदिक वैक्सिन निकाला है कोरोना वाइरस के लिए और कल वो मंगलवार को वो इसका लॉंच करने जा रहे हैं तो इसकी जो इन्फोमिशन होने सोंवार को ही सबस्क्राइब को लोगzeug दिती और मंगलवार को कल मंगलवार को एकौडराणदेव और अचाले बाराक शर्शनה उत्र कंड के योगपील में इसका लॉंच किया हूँ है इसके अलावा नावसाज्ट मार्ण रॉंच करने के बार में आपके जा सबस्क्र這樣子 कर देता हूं बाबाराम दिव ने लाउंच की और आपके लाउन्ट का आपके अब इसका या जो जो अनुद्रहा इसका नाम धिया हूं कयाने कि तीन दवाईयां इसमें इंक्लूड है पूरे क्युन थी मित पीविर्ड करन के सकते लिए आपके स्प 21 दवाईया इंक्लूड हर आपका यूज़ कर सकते हैं तो बाबरामदे ने जब इसको लॉंच किया उसके बाद आपने प्रेस कॉंफरेंस में चीज़े कही है कि हमने जो बाबरामदे नहीं बात करेंगी जो कोरोनेरी टैबलेट है उसका स्वासरीवती और अनुतला है उन्होंने कहा कि इनका जो रिजर्ट है किसी के ओपर कोई साइड इफेक्ट नहीं हुआ यारी कि इसका जो रिजर्ट है 100 परसें डिजर्ट है ऐसा बापा रामदेव ने प्रेस कॉंफरेंस में कहा उसके लावा नोंने ये भी कहा कि कि क्लेंड आट उन्होंने कहा कि जो एमदाबाद मेरट के एमदाबाद मेरट आट जो निफेशोन वा नí के साथ इसका क्राइव हैं उन्होंने कि ट्र carpet चौन परसेंट जो लोग थे उनातर परसेंट जो लोग पारे से वह साथ दिर हो में रिकورारीं कर रारा है तो युदि भूर कोंडिवन से ग्रसीत बाइसीटाल निए कहा कि this प्रिस्टी पॉर्मेंट दिए पर रिखती जो भी आप इसका जो भी आप आप इसका बिलकुल रोग दिजिए क्योंकि उनका कहना है कि जब तक अभी तक हमारे पास कोई डिटेल नहीं आए है कि आपने इसका successful trial किया है या नहीं किया या आपका जो trial है is क्या successful हुआ है या जब तक हमारे पस detail नहीं आए हैं तो तक आप अब से वहारे हमें साही डिटेल्स भीजनी होंगे कि आपने कितना ट्राइल किया तो जब तक अमारे रिटेल नहीं आती आप इसका कोई भी एड़िजमेंट आप से नहीं कर सकते हैं तो जैसे आइस मंतरालों को यह मिला तो उनोंने कहा कि अभी तक हमारे बारे में हमें इसके बारे में कोई इंफोमेशन नहीं मिली है इनके ट्राइल के बारे में और इसकी जो भी सेक्सेफिली नहीं ट्राइल किया है इसके बारे में कोई आपने कोई इंफोमेशन नहीं है कि इसलिए उन्होंने पावा राम देव को या फिर जो पतंजली कंपनिया उसको अभी इसका सेल करने के लिए मना किया हुआ है इसके अलावा गईज आईउस मंत्राले ने अपने स्टेटमेंट में क्या का का है आईउस मंत्राले ने अपने स्टेटमेंट में ये का है कि आज पंतराले कहते हैं जो भी आप statement दे रहे हैं कोवीड-19 के बारे में जो आपने गोरोना के लिए वैक्सिन लॉंच किया उसके बारे में जो भी आपने बाते कही हैं उसके बारे में कि यह जो पॉजिटिव लोगों के लिए को ट्रीट करेगा तो उसके बारे पहले आपको लोगों पर आपने इसको सैंपल किया है इसके लावा गई जो CTRI है क्या आपने उसे रिस्टेक्शन लिया या नहीं लिया तो यह सारी चीज़े पहले आपको इस सब की जो डिटेल्स हैं जो मैंने आपको बताया पहले जिए कितना आपने सैंपल साइज लिया दूसरी इसके लिए प्लांट लगाया काव आपने इसके लिये इसके लिये प्रोटोगोल फक्रोलोगेया किते लियूक क्या आपने जो चामिटी है ए इंस्ट्وع्ट कमिटी के क्लρείंस ली है यह नहीं किया CTRI करवा या नहीं करवा है इस सबी की डिटेल्स आप पहले हमें दीजिए हम उसको वेरिफाई करेंगे और वेरिफाई करने के वाद आपको रिपोर्ट देंगे उसके बाद ही आप इसको कर सकते हैं या सेल कर सकते हैं उससे पहले आप इंको पेच नहीं सकते ना इसको कर सकते हैं साफ साफ आइस मंतराले ने अभी यह और चेतावनी दी है बाबा रा और उद्सके बाद क्योदिल है और इसके करें और यूक्तेर सब्सकोराँ कर्या ही और उसको वेरिफॉय करेंग। आप ने टुट में कि उन्होंने जितने भी सारी इंफोमेशन थी वह अपने वैक्सिन से रिलेटेड वह सभी की सभी आइस मंतराले को दे दी है और यह सब कुछ किस वज़े से वह गए हैं और इसको आप स्वाट आउट कर दिया गया है तो अब कोई दिकत नहीं है उनके अक जोनल्स अचारे बाला करें आप अपर ओपिशियल नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आया है बट अगर official notification आ जाता है तो आप इसको कैसे खरीच सकते हैं इस vaccine को और कहां से आप इसको खरीच सकते हैं और कितने रुपर में आप खरीच सकते हैं तो गईस को और की जोग मैडिसी नहीं इसके पूरा कीट है इसमें तीन दवाई हैं गैस मैंन आपको बताया एक कोरोनिल मैडिसे ना उसके बास वास्ती है उसके बाद अपका जो अनुतिल है इसको आप खरीच सकते हैं पतंजली पतंजली ने काए कि आप और मी के वेबसाइ में महां पर आजाएगा आप उति एक खरीच सकतते हैं तो मैं इसमों फैस भी आप इसको नहीं कर सकते क्योंकि आइस बादेफ्य नहीं क्या कि लीड़न वह आप ए गया है यह भी zajний ने का कि हमें waarन्ड नहीं पर अपन हमें पर स्कुर है मैं को मैं में ठेक सर्षय को एक कर तो अभी आप इसकी वैक्शन को नहीं कर सकते हैं नेक्स मंडे तक अगर आइस मंदाले को नोटिफिकेशन आजा थी तो आप और मी के वेबसाइट वेज़ा के इसको खरीद सकते हैं इसके रिवार्डिंग जैसे जाते कोई इंफोमेशन आई के और आपके लिए इंफोमेशन दीता रहा हैं फिर भी अगर आपको कोई डाउट नाइस के रिवार्डिंग तो प्लीज कमेंक्ट सब्सक्राइब करियेगा